Hello friends, welcome back to my channel. देखिए फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए बहुत सुंदर स्वेटर का डिज़ाइन लेके आई हूँ। ये देखिए, जो कि लुक वाइज काफ़ी सुंदर लग रहा है। इसे आप लेडी कार्डिगन में और बेबी ड्रेसेस में और जेंट्स हाफ स्वेटर में अप्लाई कर सकते हैं। सभी में ये काफ़ी सुंदर लगता है और देखिए लुक वाइज ये काफ़ी सुंदर लग रहा है। तो इस डिज़ाइन को डालने के लिए हमें टेन के मल्टीपल पे फंदे लेने हैं और फोर फंदे एक्स्ट्रा लेने हैं, तो ये ब्यूटीफुल सा डिज़ाइन सेट हो जाएगा। और ये सिक्सटीन रोज़ का रिपीट पैटर्न है। देखिए काफ़ी इजी पैटर्न है, आ, देखने में आपको टफ लग रहा होगा, लेकिन जब आप बनाएंगे तो ये आपको बिल्कुल इजी लगेगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले हमने यहाँ पे फंदे डाल के बॉर्डर बनाया है। बॉर्डर आपको जो पसंद है आप बना सकते हैं। मैंने यहाँ पे एक उल्टे एक सीधे का बॉर्डर बना के रेडी किया है। बॉर्डर बनाने के बाद राइट साइड से हमारा डिज़ाइन स्टार्ट होगा। जैसे ही आपका बॉर्डर कंप्लीट होता है तो एक रो आप उल्टा उल्टा बुन लीजिएगा, तो बैक साइड से, फिर उसके बाद राइट साइड से डिज़ाइन स्टार्ट होगा। तो देखिए राइट साइड है, रो वन है। तो देखिए मैं इसके ऊपर ही आपको बना के दिखाती हूँ। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, रो वन में हमें क्या करना है, ये देखिए सबसे पहले हम एक इंच का फंदा बुनेंगे ऐसे, धागा आगे करेंगे, दो फंदे उल्टे, धागा बैक करेंगे और देखिए ये देखिए आपकी रो वन है, ये आपकी प्लेन लाइन होगी। तो आप रो वन इसी तरीके से स्टार्ट करेंगे। एक इंच का फंदा, दो फंदे उल्टे, उसके बाद देखिए दो का एक करेंगे ऐसे। ये देखिए इस साइड से देखिए इस तरफ से सिलाई डालेंगे ऐसे, उसके बाद हम दो का एक करेंगे ऐसे, उसके बाद ये देखिए एक दो तीन फंदे सीधे बुनेंगे, धागा आगे करेंगे, दो फंदे उल्टे बुनेंगे। उसके बाद देखिए दो फंदे उल्टे बुनने के बाद ये देखिए इस तरीके से हम देखिए धागा, दो फंदे हमने ऐसे उल्टे बुने, धागा बैक करेंगे, इस तरीके से यहाँ पे जाली डालेंगे। देखिए बैक साइड करके इस तरीके से धागा लपेटेंगे और उसके बाद एक फंदा सीधा बुनेंगे। तो देखिए यहाँ से लेके यहाँ तक ये हमारा एक डिज़ाइन कंप्लीट हो गया है। तो देखिए अब हम इसी यही जो दो चार छः सात आठ नौ दस जो दस फंदे हैं यही पूरी रो में रिपीट करेंगे। तो देखिए फिर से हम धागा आगे करेंगे, दो फंदे उल्टे, धागा बैक करेंगे, इस साइड से देखिए दो का एक करेंगे ऐसे, फिर तीन फंदे सीधे, एक दो तीन फंदे सीधे, फिर धागा आगे करेंगे, दो फंदे उल्टे। देखिए दो फंदे उल्टे बुनते ही हम धागा बैक करेंगे और यहाँ पे हम ऐसे एक जाली डालेंगे और एक फंदा सीधा। ये देखिए यहाँ तक हमारे दो डिज़ाइन कंप्लीट हो गए हैं। फिर से देखिए आप आ, मेरे साथ ही आप फंदे डाल के बनाइएगा छोटे से पार्ट में, तो आपको बहुत इजी लगेगा। उसके बाद आपका जो भी प्रोजेक्ट होगा उसमें आप डालिएगा। तो देखिए थर्ड हमारा रिपीट शुरू हो गया है। तो दो फंदे पहले उल्टे बुनेंगे, धागा बैक करेंगे, इस साइड से दो का एक करेंगे ऐसे, फिर तीन फंदे सीधे, एक, दो, तीन फंदे सीधे, धागा आगे करेंगे, दो फंदे उल्टे, फिर धागा बैक करेंगे। धागा बैक करते ही इस तरीके से एक जाली डालेंगे और एक फंदा सीधा। देखिए तीन हमारे डिज़ाइन कंप्लीट हो गए हैं। लास्ट में हम दो फंदे उल्टे रखेंगे डिज़ाइन को सेट करने के लिए और यहाँ पे इच का फंदा है, इसे राइट साइड से सीधा बुन लेंगे। ये देखिए ये हमारी रो वन कंप्लीट हो गई है। अब देखिए बैक साइड है, रो टू है। देखिए रो टू को हमें कैसे बुनना है। सबसे पहले इच का फंदा है, इसे हम ऐसे उल्टा बुन लेंगे। उसके बाद धागा बैक करेंगे। देखिए जो दो फंदे उल्टे थे वो बैक साइड में दो फंदे हम ऐसे सीधे बुनेंगे। फिर धागा आगे करेंगे। ये देखिए जो हमारा एक फंदा सीधा था और एक जो जाली से बना था उसे हम उल्टा बुनेंगे। तो देखिए एक फंदा उल्टा, ये देखिए जाली वाला फंदा हम ऐसे उल्टा बुनेंगे। उसके बाद धागा बैक करेंगे। देखिए दो फंदे जो उल्टे थे वो बैक साइड में सीधे बुने जाएंगे। फिर धागा आगे करेंगे और देखिए जो चार फंदे हमने यहाँ पे सीधे बुने थे, जिसमें हमने यहाँ पे दो का एक किया था, वो फंदे हमारे उल्टे बुने जाएंगे। एक, दो, तीन और चार। तो देखिए यहाँ से यहाँ तक हमारे दस फंदे हो गए हैं, जिसमें हमने दो सीधे बुने, दो उल्टे, दो सीधे और चार उल्टे। तो यही दस फंदे हमें पूरी रो में रिपीट करने हैं, यानी कि जो फंदे जैसे दिख रहे हैं वैसे बुनने हैं। देखिए मैंने एक डिज़ाइन कंप्लीट कर लिया है, तो ये ईजिली हमें दिख रहा है कि कौन सा फंदा उल्टा है और कौन सा कौन सा फंदा सीधा है। जब आप एक डिज़ाइन कंप्लीट कर लेंगे तो आपको ईजिली दिख जाएगा। तो देखिए फिर से दूसरा रिपीट है। तो देखिए जो दो फंदे उल्टे थे वो सीधे बुने जाएंगे। फिर धागा आगे करेंगे। ये देखिए जो दो फंदे एक जाली से बना था, ये दो हम उल्टे बुनेंगे। फिर धागा बैक करेंगे। ये देखिए जो दो फंदे उल्टे थे वो हम ऐसे सीधे बुनेंगे। धागा आगे करेंगे। ये देखिए एक फंदा हमने यहाँ पे घटाया था और चार फंदे सीधे बुने थे, तो ये चार फंदे हमारे बैक साइड में उल्टे आएंगे। ये देखिए, और फिर दो फंदे सीधे। तो हम जो फंदे हमें जैसे दिख रहे हैं बैक साइड में हम वैसे ही इन्हें बुनेंगे। तो देखिए इस तरीके से हमारी जो बैक रो है वो कंप्लीट होगी। ये देखिए दो फंदे सीधे, धागा आगे, चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार फंदे उल्टे। देखिए लास्ट में जो दो फंदे उल्टे थे वो सीधे हो जाएंगे और एज का फंदा है तो बैक साइड से उल्टा बुना जाएगा। ये देखिए ये हमारी रो टू कंप्लीट हो गई है। अब देखिए राइट साइड है, रो थर्ड है। देखिए रो थर्ड को हमें कैसे बुनना है। सबसे पहले एज का फंदा है, इसे हम ऐसे सीधा बुन लेंगे। धागा आगे करेंगे, ये दो फंदे हमेशा ही उल्टे आएंगे, तो ये दो फंदे हम ऐसे उल्टे बुन लेंगे। अब धागा बैक करेंगे। अब फिर से हमें क्या करना है, इस तरीके से दो का एक करना है। ये देखिए इस साइड से सिलाई डालते हुए दो का एक करेंगे। उसके बाद देखिए दो फंदे सीधे दिख रहे हैं, तो ये दो फंदे हम ऐसे सीधे बुनेंगे। ये देखिए धागा आगे करेंगे। देखिए जो दो उल्टे फंदे हैं ये हमारे उल्टे ही जाएंगे। ये देखिए जैसे हम दो उल्टे फंदे बुनेंगे उसके बाद हमें क्या करना है, धागा बैक करके इस तरीके से जाली डालनी है। उसके बाद हमें एक फंदा ऐसे सीधा बुनना है। फिर से ये देखिए ये वाला फंदा सीधा है तो ये हम अब सीधा बुनेंगे। तो देखिए यहाँ से यहाँ तक हमारा एक डिज़ाइन कंप्लीट हो गया है। तो यही दस फंदे हमें पूरे रो में रिपीट करने हैं। तो देखिए दूसरा रिपीट स्टार्ट हो गया है। तो देखिए दो फंदे उल्टे, धागा बैक करेंगे। देखिए पहले हमारे पांच फंदे थे, अब हमारे चार फंदे बचे हैं। तो पहले इस तरीके से दो का एक करेंगे। उसके बाद ये देखिए एक और दो, दो फंदे सीधे, धागा आगे करेंगे। देखिए जो उल्टे फंदे हैं ये हमेशा ही उल्टे आएंगे, तो ये दो फंदे उल्टे बुनेंगे। उसके बाद हमें क्या करना है, धागा बैक करना है और यहाँ पे ऐसे एक जाली डालनी है। उसके बाद एक फंदा हम सीधा बुनेंगे और ये दूसरा फंदा हम सीधा बुनेंगे। ये देखिए जैसे हमारे यहाँ पे फंदे घटते जा रहे हैं तो इस साइड हमारे फंदे बढ़ते जा रहे हैं। अब देखिए हमें क्या करना है, धागा आगे करेंगे, तीसरा रिपीट स्टार्ट हो गया है। दो फंदे उल्टे, धागा बैक करेंगे। ये देखिए इस तरीके से दो का एक करेंगे। उसके बाद दो फंदे सीधे बुनेंगे, धागा आगे करेंगे, दो फंदे उल्टे, उसके बाद धागा बैक करेंगे, यहाँ पे एक जाली डालेंगे और ये जाली वाले फंदे से पहले ही हमें एक जाली डाल के एक फंदा सीधा बुनना है। और ये देखिए दूसरा फंदा हम ऐसे सीधा बुनेंगे, धागा आगे करेंगे, दो फंदे उल्टे और धागा बैक करेंगे। एच को फंदा है राइट साइड है तो इसे सीधा बुन लेंगे। देखिए ये हमारी रो थर्ड कंप्लीट हो गई है। देखिए फ्रेंड्स फोर्थ रो है, जो फंदे जैसे दिख रहे हैं हम वैसे ही बुनेंगे। तो, तो देखिए मैं बैक रो आपको नहीं दिखाऊंगी क्योंकि बैक रो सेम है और अगर मैं बैक रो भी बुनने लगूंगी तो वीडियो काफ़ी लेंथी हो जाएगा। तो जो फंदे जैसे दिख रहे हैं वैसे ही हम बैक रो बुनेंगे। तो इसे बुन के मैं फिर आपको दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स फोर्थ रो हमारी कंप्लीट हो गई है बैक साइड से। ये देखिए अब देखिए राइट साइड है और हमारी फिफ्थ रो है। तो देखिए फिफ्थ रो को हमें कैसे बुनना है, पहले एक एज को फंदा बुनेंगे, धागा आगे करेंगे, दो फंदे उल्टे, फिर धागा बैक करेंगे, फिर से इस तरीके से। ये देखिए थोड़ा सा ढीला कर लीजिए अगर टाइट है तो। इस साइड से दो का एक करेंगे, फिर एक फंदा सीधा बुनेंगे, धागा आगे करेंगे, देखिए दो फंदे उल्टे, फिर धागा बैक करेंगे। देखिए धागा बैक करते हमें यहाँ पे ऐसे जाली डालनी है। उसके बाद जितने भी जाली से फंदे बढ़ेंगे इस सीधे फंदे तक हमें सब सीधे बुनने हैं। तो देखिए एक दो तीन चार फंदे सीधे हो गए। तो यही दस फंदे हमें पूरी रो में रिपीट करने हैं। फिर से धागा आगे करेंगे, ये देखिए दो फंदे उल्टे, धागा बैक करेंगे, ये देखिए इन दो का हम यहाँ से एक करेंगे ऐसे। अब देखिए यहाँ एक फंदा सीधा, ऐसे धागा आगे करेंगे, दो फंदे उल्टे, दो फंदे उल्टे बुनते ही हम धागा बैक करके इस तरीके से जाली डालेंगे। उसके बाद ये देखिए एक, दो और तीन फंदे सीधे। देखिए यहाँ पे फंदे बढ़ते जा रहे हैं और इस साइड फंदे घटते जा रहे हैं। अब देखिए देखिए तीसरा रिपीट है, दो फंदे उल्टे, धागा बैक करेंगे, यहाँ से दो का एक करेंगे ऐसे, उसके बाद एक फंदा सीधा, धागा आगे, दो फंदे उल्टे, जैसे दो फंदे उल्टे बनेंगे धागा बैक करके इस तरीके से जाली डालेंगे। फिर देखिए एक, दो, ये सीधे फंदे तक सीधे बुनेंगे, तीन फंदे सीधे, लास्ट में दो फंदे उल्टे और एज का फंदा राइट साइड है तो सीधा बुन लेंगे। ये देखिए हमारी फिफ्थ रो कंप्लीट हो गई है। देखिए सिक्स्थ रो में जो फंदे जैसे दिख रहे हैं वैसे हम बुन के रेडी करेंगे। देखिए फ्रेंड्स सिक्स्थ रो हमारी बैक साइड से कंप्लीट हो गई है। अब देखिए राइट साइड है, सेवन्थ रो है, तो देखिए ध्यान से देखिएगा। पहले एज का फंदा हम ऐसे सीधा बुन लेंगे, धागा आगे करेंगे, ये देखिए दो फंदे उल्टे, फिर धागा बैक करेंगे। देखिए आप हमारे लास्ट में दो फंदे बचे हैं, तो ये देखिए ये दो फंदे हम ऐसे दो का एक करेंगे, धागा आगे करेंगे, ये देखिए एक, दो फंदे उल्टे, ये देखिए दो फंदे उल्टे बुनते ही हमें धागा बैक करके इस तरीके से जाली डालनी है। उसके बाद देखिए एक, दो, तीन और चार फंदे सीधे। तो देखिए ये दस फंदे ही हमारी पूरी रो में रिपीट होंगे। तो देखिए दूसरा रिपीट, पहले हम धागा आगे करेंगे, दो फंदे उल्टे, धागा बैक करेंगे, ये देखिए दो फंदे बचे हैं, इन दो का इस तरफ से एक करेंगे, धागा आगे करेंगे, ये देखिए दो फंदे उल्टे, दो फंदे उल्टे बुनते ही हम धागा बैक करके इस तरीके से जाली डालेंगे और यहाँ तक हमें ये देखिए चार फंदे सीधे बुनने हैं, एक, दो, तीन, चार फंदे सीधे, धागा आगे करेंगे, ये देखिए दो फंदे उल्टे, ये तीसरा रिपीट है, फिर धागा बैक करेंगे, ये दो का एक करेंगे ऐसे, ये देखिए, फिर धागा आगे करेंगे, दो फंदे उल्टे बुनेंगे, दो फंदे उल्टे बुनते ही धागा बैक करेंगे और यहाँ पे जाली डालेंगे। उसके बाद यहाँ तक हमें चार फंदे सीधे बुनने हैं। तो देखिए एक, दो, तीन, चार फंदे सीधे, धागा आगे करेंगे, लास्ट में दो फंदे उल्टे हैं और ये इच का फंदा है, राइट साइड है तो हम इसे सीधा बुन लेंगे ऐसे। तो देखिए ये हमारी सेवन्थ रो कंप्लीट हो गई है। अब देखिए बैक साइड से जो फंदे जैसे दिख रहे हैं वैसे ही बुन के हम एट्थ रो कंप्लीट करेंगे। तो मैं इसे कंप्लीट कर लेती हूँ।
देखिए फ्रेंड्स, बैक साइड से हमारी एट्थ रो कंप्लीट हो गई है। अब देखिए राइट साइड है और नाइन्थ रो है, तो देखिए नाइन्थ रो को आप ध्यान से देखिएगा। अब देखिए एक डिज़ाइन हमारा इस तरीके से यहाँ पे कंप्लीट हो गया है। अब देखिए दूसरा डिज़ाइन, देखिए यहाँ तक हम, हमने ये बुन लिया है। अब हमें डिज़ाइन को इस साइड को लेके जाना है। तो देखिए आप क्या करेंगे हम, ये हमारी नाइन्थ रो है, तो देखिए पहले एक इंच का फंदा बुनेंगे, धागा आगे करेंगे, दो फंदे उल्टे। देखिए दो फंदे जैसे ही हमारे उल्टे होंगे, देखिए अब हमारे यहाँ पे कोई भी फंदा नहीं है। अब हमें क्या करना है, अब हमें जो जाली हम इस साइड डाले थे वो हम यहाँ पे डालेंगे। दो फंदे उल्टे बुनते ही धागा बैक करके हम ऐसे जाली डालेंगे और एक फंदा ऐसे सीधा बुनेंगे। ये देखिए फिर धागा आगे करेंगे, दो फंदे उल्टे बुनेंगे, दो फंदे उल्टे बुनने के बाद धागा बैक करेंगे। अब देखिए हमारे जो ये यहाँ पे पांच फंदे हैं, अब इन्हें हम एक एक करके घटाएंगे। तो देखिए इन्हें हल्का सा ढीला कर लीजिए। उसके बाद यहाँ पे दो का एक करेंगे और देखिए एक दो तीन, ये देखिए तीन फंदे सीधे बुनेंगे। तो ये दस फंदे ही हमारी पूरी रो में रिपीट होंगे, जिसमें हमने दो का एक किया, सॉरी जिसमें हमने दो फंदे उल्टे बुने, फिर एक जाली डाली, एक फंदा सीधा, फिर दो फंदे उल्टे और फिर यहाँ पे दो का एक किया और फिर तीन फंदे सीधे। तो ये दस फंदे हमारी पूरी रो में रिपीट होंगे। अब देखिए दूसरा रिपीट है, तो ध्यान से देखिएगा। ये देखिए दो फंदे उल्टे बुनेंगे, दो फंदे उल्टे बुनते ही धागा बैक करके इस तरीके से जाली डालेंगे और यहाँ पे जो एक फंदा बचा है इसे हम ऐसे सीधा बुनेंगे, फिर धागा आगे करेंगे। ये देखिए ये दो फंदे उल्टे हैं, तो ये दो फंदे हम ऐसे उल्टे बुनेंगे। उसके बाद धागा बैक करेंगे। आप देखिए एक दो तीन चार पाँच, पाँच फंदे हैं, तो इन्हें हम इस तरीके से हल्का सा ढीला करके यहाँ से दो का एक करेंगे। फिर देखिए बाकी के तीन फंदे हम ऐसे सीधे बुनेंगे। ये देखिए ये हमारा दूसरा रिपीट कंप्लीट हो गया। अब देखिए थर्ड रिपीट है, पहले हम दो फंदे उल्टे बुनेंगे, धागा बैक करेंगे, यहाँ पे एक जाली डालेंगे, इस फंदे को सीधा बुनेंगे, धागा आगे करेंगे, दो फंदे उल्टे बुनेंगे, फिर से धागा बैक करेंगे। अब देखिए ये पांच फंदे हैं, इनमें से शुरू के दो फंदों का एक करेंगे, तो इन्हें हल्का सा ढीला करके इस साइड से हमें दो का एक करना है। उसके बाद देखिए तीन फंदे हम ऐसे सीधे बुनेंगे और लास्ट में दो फंदे उल्टे हैं और राइट साइड है तो एच का फंदा हम ऐसे सीधा बुनेंगे। ये देखिए ये हमारी नाइन्थ रो कंप्लीट हो गई है। अब देखिए बैक साइड है, टेंथ रो है, तो जो फंदे जैसे दिख रहे हैं हम वैसे ही बुनेंगे। तो मैं इसे कंप्लीट करके दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स टेंथ रो हमारी बैक साइड से कंप्लीट हो गई है। अब देखिए राइट साइड है और इलेवेंथ रो है, तो देखिए इलेवेंथ रो में हम क्या करेंगे, सबसे पहले एक एच का फंदा बुनेंगे, ऐसे धागा आगे करेंगे, ये देखिए दो फंदे उल्टे, दो फंदे उल्टे बुनते ही हमें क्या करना है, धागा बैक करके इस तरीके से जाली डालनी है। उसके बाद ये देखिए अब हमारे यहाँ पे दो फंदे सीधे हो गए हैं। धागा आगे करेंगे, दो फंदे उल्टे, फिर धागा बैक करेंगे। अब देखिए यहाँ पे हमें क्या करना है, दो का एक करना है, तो इस तरीके से इस साइड से हम दो का एक करेंगे ऐसे, और दो फंदे सीधे। तो देखिए यही दस फंदे हमें पूरी रो में रिपीट करने हैं। ये देखिए दूसरा रिपीट है, दो फंदे उल्टे बुनेंगे, दो फंदे उल्टे बुनते ही धागा बैक करेंगे, यहाँ पे जाली डालेंगे और एक फंदा और दो फंदे सीधे बुनेंगे। फिर से धागा आगे करेंगे, दो फंदे उल्टे, धागा बैक करेंगे, ये देखिए इस साइड से दो का एक करेंगे और देखिए बाकी के दो फंदे सीधे बुनेंगे। तो ये हमारा दूसरा रिपीट कंप्लीट हो गया है। अब देखिए थर्ड रिपीट है, दो फंदे उल्टे बुनेंगे, दो फंदे उल्टे बुनते ही धागा बैक करके इस तरीके से जाली डालेंगे। उसके बाद ये दो फंदे हम ऐसे सीधे बुनेंगे, धागा आगे करेंगे, दो फंदे उल्टे, उसके बाद धागा बैक करेंगे। देखिए इन दो फंदों का यहाँ से एक करेंगे, उसके बाद दो फंदे सीधे, लास्ट में दो फंदे उल्टे हैं और एच का फंदा हम ऐसे सीधा बुन लेंगे। ये देखिए ये हमारी इलेवेंथ रो कंप्लीट हो गई है। अब देखिए बैक साइड है, ये ट्वेल्व रो है, तो ट्वेल्व रो को जो फंदे जैसे दिख रहे हैं वैसे ही बुनेंगे। देखिए फ्रेंड्स ट्वेल्व रो हमारी बैक साइड से कंप्लीट हो गई है। अब देखिए थर्टीन्थ रो है, तो देखिए थर्टीन्थ रो को हमें क्या करना है, एक एच का फंदा बुनेंगे, धागा आगे करेंगे, दो फंदे उल्टे बुनेंगे, दो फंदे उल्टे बुनते ही धागा बैक करेंगे और यहाँ पे एक जाली डालेंगे। उसके बाद देखिए एक दो तीन फंदे सीधे, धागा आगे करेंगे, दो फंदे उल्टे बुनेंगे, फिर धागा बैक करेंगे, यहाँ पे दो का एक करेंगे और एक फंदा सीधा। तो देखिए यही दस फंदे पूरे रो में रिपीट करेंगे। देखिए दूसरा रिपीट स्टार्ट हो गया है, तो देखिए दो फंदे उल्टे बुनेंगे, धागा बैक करेंगे, यहाँ पे जाली डालेंगे। उसके बाद देखिए एक दो तीन फंदे सीधे, धागा आगे करेंगे, दो फंदे उल्टे, फिर धागा बैक करेंगे। ये देखिए यहाँ से दो का एक करेंगे, फिर एक फंदा सीधा बुनेंगे, दो रिपीट कंप्लीट हो गए हैं। फिर धागा आगे करेंगे, दो फंदे उल्टे, उल्टे बुनते ही धागा बैक करेंगे, यहाँ पे एक जाली डालेंगे, फिर तीन फंदे सीधे, फिर धागा आगे करेंगे, दो फंदे उल्टे, फिर धागा बैक करेंगे। यहाँ से देखिए इस तरीके से दो का एक करेंगे और उसके बाद एक फंदा सीधा, तीसरा रिपीट कंप्लीट हो गया। लास्ट में दो फंदे उल्टे और एज का फंदा राइट साइड है तो सीधा बुन लेंगे ऐसे। देखिए ये हमारी थर्टीन्थ रो कंप्लीट हो गई है। अब देखिए बैक साइड है, फोर्टीन्थ रो है, तो इसे हम जो फंदे जैसे दिख रहे हैं वैसे बुनते हुए कंप्लीट करेंगे। देखिए फ्रेंड्स फोर्टीन्थ रो हमारी बैक साइड से कंप्लीट हो गई है। अब देखिए फिफ्टींथ रो है। देखिए फिफ्टींथ रो को हम कैसे बुनेंगे, पहले एक इंच का फंदा बुनेंगे ऐसे, धागा आगे करेंगे, दो फंदे उल्टे, फिर धागा बैक करेंगे, यहाँ पे एक जाली डालेंगे। उसके बाद देखिए एक दो तीन चार, चार फंदे सीधे, एक दो तीन चार फंदे सीधे, फिर धागा आगे करेंगे, दो फंदे उल्टे, फिर से धागा बैक करेंगे। अब ये दो फंदे बचे हैं तो इन्हें थोड़ा सा ढीला करके इस साइड से दो का एक करेंगे। तो देखिए ये दस फंदे हमारी पूरी रो में रिपीट होंगे। तो देखिए दूसरा रिपीट स्टार्ट हो गया। तो देखिए दो फंदे उल्टे, धागा बैक करेंगे, यहाँ पे एक जाली डालेंगे, उसके बाद एक दो तीन चार फंदे सीधे, फिर धागा आगे करेंगे, दो फंदे उल्टे, फिर धागा बैक करेंगे, इन दो का एक करेंगे। ये देखिए इस तरीके से दो का एक करेंगे। तो ये हमारा दूसरा रिपीट कंप्लीट हो गया है। अब धागा आगे करेंगे, दो फंदे उल्टे, धागा बैक करेंगे, यहाँ पे एक जाली डालेंगे, उसके बाद ये देखिए एक दो तीन चार फंदे सीधे, धागा आगे करेंगे, दो फंदे उल्टे, फिर से धागा बैक करेंगे। देखिए दो फंदे बचे हैं, इन दो फंदों को ढीला करते हुए इस साइड से दो का एक करेंगे। ये तीन कम, रिपीट कंप्लीट हो गए हैं। फिर धागा आगे करेंगे, लास्ट में दो फंदे उल्टे, और ये एज का फंदा है, राइट साइड है तो हम इसे सीधा बुन लेंगे। ये देखिए ये हमारी फिफ्टींथ रो कंप्लीट हो गई है। अब देखिए ये सिक्सटींथ रो है, जो फंदे जैसे दिख रहे हैं वैसे हम इन्हें बुन लेंगे। देखिए फ्रेंड्स हमारी सिक्सटींथ लाइन कंप्लीट हो गई है। तो देखिए ये सोलह लाइंस का रिपीट पैटर्न है। देखिए काफ़ी सुंदर पैटर्न है। ये देखिए मैंने आपको यहाँ से बना के दिखाया था, ये देखिए। तो देखिए अब आपको क्या करना है, यही सिक्सटींथ रोज रिपीट करते हुए जाना है। तो देखिए ब्यूटीफुल सा डिज़ाइन सेट हो जाएगा। आप इसे लेडी कार्डिगन में, बेबी ड्रेसेस में, जेंट्स स्वेटर्स में अप्लाई कर सकते हैं, सभी में काफ़ी सुंदर लगता है। अगर आप लेडी कार्डिगन बना रहे हैं, अगर आप बॉर्डर ना भी बनाएं तब भी ये डिज़ाइन काफ़ी सुंदर लगता है। तो देखिए इस तरीके का हमारा डिज़ाइन बनके रेडी हो गया है। तो एक बार आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। वीडियो पसंद आई तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। Thank you.